भाजपा के गवारों को, स्कूल भेजो सारों को, कहां है वो आतंकवादी केजरीवाल को, किसको बुलाया आतंकवादी केजरीवाल को, किसको बुलाया आतंकवादी शाहीन बाग की महिलाओं को, किसको बुलाया देश द्रोही हमारे बच्चों को कॉलेज के छात्रों को जो पड़े लिखे हैं जिनका ये देश है और जिनके लिए इस देश की बागडोर संभालने का काम करती है आती जाती सरकारे आज की सरकार भूल गई है कि जिनको वो बुला रहे हैं देश द्रोही जिनको वो बुला रहे हैं आतंकवादी ये देश उनका भी है जिन छात्रों को वो बुला रहे हैं आतंकवादी ये देश उनका और केवल उनका है क्योंकि ये देश को आगे ले जाने का काम ये पड़े लिखे नौजवान करेंगे तो ये सरकार डरती है साथियों दोस्तों जैन आप से मैं सुझाता पॉल देहरादून से जुर्णाई हूँ और आज बात करना चाहती हूँ दिल्ली के चुनावों के बारे में और इस सरकार के डर और भै के बारे में भारतीय जनता पार्टी की सरकार डरी हूँ है भारतीय जनता पार्टी की सरकार जानती है जनता अगर जाग गई जो जाग चुकी है तो इनका खात्मा हो जाएगा अमिच्छा सोचते हैं कि भारतिय जन्ता पार्टी सत्ता में क्या आई सदैव सत्ता में ही रहेगी मगर इनसे बड़ा डरा हुआ व्यक्ति मैंने भारत की पुलिटिकल सीन पर केवल और केवल एक देखा इससे पहले ना देखा और उमीद करते हूँ कि इसके बाद भी ना देखा जाएगा आप देखिए कि किस प्रकार से अरविंद केजरिवाल व्यक्ति जिसने एक पार्टी खड़ी करी आपकी वज़ा से जन जन की वज़ा से आप लोगों की वज़ा से आमादमी की वज़ा से बहुत कुछ कहा गया अरविंद केजरिवाल के बारे में मगर आज अगर आप उनकी पार्टी को देखे तो उनमें धड़ों में नहीं बिकी हुई है पार्टी उनकी पार्टी धड़ों में बटी नहीं हुई है उन्होंने भले ही कुछ ऐसे कदम दिये और कुछ नेताओं को निकाला मगर कम से कम एक जुटिये पार्टी खड़ी दिखती जरूर है आज कॉंग्रिस जो टूटी है वो धड़ों में बटी है वो जानते हैं कि अंतर कलहा जो उनके अंदर है आपने भी देखी है मैंने भी देखी है स्वैम पार्टी जानती है भारतिय जन्ता पार्टी में कोई लोग तंतर नहीं है भारतिय जन्ता पार्टी में केवल दो लोग हैं जो आए हैं कुछ राज से और आज उस पार्टी को संभाल रहे हैं केवल एक व्यक्ति जिनका नाम है अमिच्शा अमिच्शा कितने डरे हुए हैं मैं इसकी बात करना चाहती हूँ 240 Member of Parliament Members of Parliament याने की MP याने की सांसद 240 पूरे देश के दिल्ली में जोपड़ियों में रहेंगे जाकर आम लोगों के साथ बढ़िया बात है ना लोगों के साथ जुणना तो नेता का काम ही होता है परंतु ये हुआ क्यूं ये हुआ आपकी शक्ति की वज़ा से आपकी वो शक्ति जो आपने अर्विन केजरीवाल को दी आपकी वो शक्ति आपका वो साहस जो अर्विन केजरीवाल के साहस में जलकता है अर्विन केजरिवाल यदि आज मुख्य मंत्री है दिल्ली के और बहतरीन काम करते हैं तो उन्हें आतंकवादी कहा जाता है सच मुझ में वे आतंकवादी हैं वे आतंकवादी है क्योंकि उन्होंने देशत बनाई हुई है भारत्य चंता पार्टी में देश की सबसे पार्टी के अंदर देशत बनाने वाले अर्विन केजरिवाल आपके भरोसे खड़े हैं आज अर्विन केजरिवाल को अगर हराने की कोशिश करी जा रही है तो लोकतांत्रिक तरीकों से नहीं करी जा रही है उनको हराने के लिए साम दाम दंड भे और जितने की गलत रास् अब दिल्ली की जनता का दार्टे उपर ये दारुमदार है दिल्ली की जनता का ये कर्तव्य है और हम दिल्ली की जनता पर भरोसा रखते हैं कि जिस व्यक्ती ने आपके लिए इतना कुछ किया स्कूलों की व्यवस्था इतनी बढ़िया बनाई उन्होंने शिक्षा का रूप बदल दिया, उन्होंने ब्रश्टाचार को कम करा, उन्होंने जिस प्रकार से आप लोगों को बिजली मुफ्त दी, इसके लिए उनको सिल्यूट करने की जरूरत है और उनका साथ देने की जरूरत है दोस्तों, अगर अर्विंद केजरिवाल को आज ये कहा जा रहा है कि वे शाहीन बाग के बारे में क्यों नहीं बोल रहे, उन्हें उकसाया जा रहा है, परन्तु भूल गई है भारतीय जंता पार्टी की ये अर्विंद केजरिवाल है, बहतर तरीके से समझते हैं, वे जानते हैं कि पॉलराइजेशन किया जा रहा है, वे जानते थे कि कहना चाहती हूं शाहीन बाग के लिए लोग कह रहे हैं कि इन्हें अपना जो धर्ना है उसे समाप्त कर देना चाहिए क्योंकि इसका वाइदा भारतिय सामने रखना चाहती है कहीं ऐसा तो नहीं है कि शाहीन बाग के अर्गनाइजर्ज में से कुछ भिजनि भकत हो रही है भारतिय जंता पार्टी के साथ अमिच्शाजी के साथ जिसकी वजहा से सच बुच में ये धरना दर्शन तूट नहीं रहा उठ नहीं रहा कहीं ऐसा तो नहीं कि इसको बैठाए रखने में बनाए रखने में अमिच्छा जी को लग रहा है कि उनका फायदा हो रहा है तो दो पक्ष हैं दोनों पक्ष मैंने आपके सामने रखे हैं परनतु इन सब से उपर उठके मुझे भरोसा है आप पर मुझे भरोसा है दिल्ली की जंता पर जिनों ने जाल उपर अपना कीमती वोट दिया था फिछले जुनावों में अगर आपकी बार आपने ये नहीं पहचाना कि अर्विंद केचरिवाल ने आपके लिए क्या काम किया है तो यकीन मानिए इनसान के उपर से भरोसा उठ जाएगा वोटर के उपर से भरोसा उठ जाएगा और नेता गलत मिलते रहेंगे और अगर नेता गलत मिलते रहे, तो इसका दोश दिल्ली की जंता आप पर होगा, दिल्ली की जंता अगर इस बार सही प्रकार से चुनाव करेगी, तो ना भाजपा, ना कॉंग्रेस, ना कोई और, इस वक्च केवल और केवल आपको आगे लाइएगा, केवल और केवल उनको आगे लाइए जो आपके लिए काम करें, जो आपको भढ़काएना. अब क्या कर लेंगे आप मुझे बताईए, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान, पाकिस्तान, पाकिस्तान की. आपको बात करनी चाहिए दिल्ली दिल्ली के विकास को देखे और देश के विकास को देखे कितना बड़ा अंतर है जबकि अर्विन केजरिवाल ये कहते रहे हैं कि उन्हें सरकार का सहयोग नहीं मिलता है केंद्र सरकार उनको सहयोग नहीं करती केंद्र सरकार कितनी बेशर्म है कैसी कैसी बाते कर रही है केंद्र सरकार ये कह रही है कि केजरीवाल ने कहा था कि हजार स्कूल खोलेगी पगर कहा है वो स्कूल अजे सिंग बिश्ट आ जाते हैं ये कहते हैं आरो का पानी कहा है मुझे यकीन है अरविंद केजरिवाल पर जानते हैं क्यों क्योंकि वे एक पड़े लिखे व्यक्ति हैं और वो जानते हैं कि पड़ाई लिखाई ही आप लोगों को आगे ले जाएगी पड़ाई लिखाई आपके बच्चों को यदी मिल गई और अगर आपके बच्चे पढ़ लिक गए और उनका स्तर बढ़ गया उनका उनकी सोचने की शक्ती बढ़ गई उनका एक्स्पोजर बढ़ गया तो याद रखे कि कोई नेता कभी आपको दबा नहीं सकेगा भारतिय जन्ता पार्टी ये नहीं चाहती, भारतिय जन्ता पार्टी ये चाहती है कि आप मंदेर, मस्जिद, हिंदू, मुस्लिम, पाकिस्तान, बंगलादेश, अफगानिस्तान करते रहे, वो आपको बाटने की कोशिश कर रही है, परंतु आप भी जानते हैं, यदि आज भ तो लाया गया, आप जानते हैं कि ऐसे कई कई लाख लोग हैं, जो असाम के एन रसी में छूट गए, जो हिंदू है, अधिकांच उसमें हिंदू है, 16 लाख अगर हिंदू है, और 4 लाख अगर मुसल्मान है, और अगर CAA के तहट, जितने हिंदू है, 16 लाख, 19 लाख, 20 ला अगर वे कहते हैं कि हम अफगानिस्तान पाकिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगला देश से आए हैं तो उन्हें नागरिक्ता मिल जाएगी और बाकी जो मुसल्मान हैं उनको नागरिक्ता नहीं मिलेगी तो ये बात उन लोगों की नहीं है जो आज पाकिस्तान में रहते हैं साथियों क्योंकी जो पकिस्तान में रहते हैं उनेild तो सरकार अध्नान सामी की तरहा तब ही दे सकती है नागरिकता यदि वे गुहार लगाए आप मुझे बताईए कि क्या आपको ये नहीं पता कि हम अपने अपने मुसल्मान भाइयों के बारे में नहीं पसंद करते कि इमरान खान एक भी शब्द बोले हमारे मुसलमान भाई बहन भी नहीं पसंद करते कि वे एक शब्द भी बोले अपना मुझ खोले हमारे देश के अंद्रूनी मामलों को लेकर तो हम क्या कर रहे हैं हम पाकिस्तान के अंद्रूनी मामले के बा बारे में नहीं बात कर रहे, दबे हुए, कुछले हुए लोगों के बारे में बात नहीं कर रहे, उच्च समाज की बात नहीं करिये, जो उच्च जाती के लोग है, ये केवल उनको उच्च समाज समझते हैं, समाज समाज होता है, और समाज वो होता है जिसमें हर व्यक्ति बर प्राबर का होना चाहिए परंतु ये बात कर रहे हैं पाकिस्तान बंगलादेश अफगानिस्तान में आज रहने वाले उन परसीक्यूटेड माइनॉरेटी से बारे में उन हिंदू सिक्ष पार्सी वगहरा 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 के बारे में जो वहां रहते हैं ये उनके देश का अंद्रूनी मामला है, हमारा अधिकार नहीं है, कि हम उनके बारे में तब तक बात करें, जब तक वो हमसे गुहार ना लगाए, जैसे हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान हमारे यहां के नागरिकों के बारे में बात करें, वैसे ही हमें भी कोई अधिकार नहीं, कि हम उनके बारे म बात करें देश की बदनामी कौन करा रहा है देश की बदनामी यही लोग करवा रहे हैं जो सत्ता में पे काबिज हैं पर सत्ता पे भारतिय जनता पार्टी सचमुझ में काबिज नहीं है इस पर भारतिय जनता पार्टी के जंडे को लेकर चनने वाले ताना शाह दो जिसमें स चला रहे हैं इस पार्टी को, वे चला रहे हैं इस देश को और हम सब को अपनी आवाज को बुलंद रखने की आवश्यक्ता है। Don't be silent, but don't be violent. Remember.